तो हेलो भाई लोग, कैसे हुआ आप लोग? मैं आप लोगों को स्वागत करता हूँ मेरे वाले youtube channel में। तो गाइस आज हम लोग वापस एक और बार खेलने आने वाले हैं माइनक्राफ्ट। तो गाइस जैसे आप सभी लोग को पता होगा कि लास्ट वाले एपिसोड में हम लोग ने बनाया था गाइस अपने लिए एक गोल्ड फार्म। तो गाइस आज इस वाले एपिसोड में हम लोग बनाने जाने वाले हैं अपने लिए एक पूरा का पूरा आयरन फार्म। क्योंकि देखो भाई अपने पास आयरन की तो बहुत ज़्यादा ही कमी है, क्योंकि भाई लिटरली बता रहा हूँ मेरे पास आयरन ही नहीं पड़ा हुआ है। तो आज इस वाले एपिसोड में हम लोग बनाने वाले हैं भाई एक अच्छा सा खतरनाक सा आयरन फार्म, जो जो उसके लिए भाई आपने हमको रेसिपी चाहिए थी भाई, कोई भी चीज़ें चाहिए थे, तो मैंने वो पूरे पूरे कलेक्ट कर लिया है। एंड मैं वो किधर बनाने वाला हूँ मैं आप लोगों को वो भी दिखाने वाला हूँ। एंड ऑफलाइन में ना भाई मैं थोड़े बहुत मतलब काम किया है इधर, किधर बोले तो भाई अपने गोल्ड फार्म में। तो ओके चलो गाइस अभी फटाफट से हम लोग, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ मेरे पास आयरन पड़ा है क्या बोल के, ठीक है। तो यहाँ पे देखो गाइस मेरे पास बिल्कुल भी आयरन पड़ा नहीं है गाइस, ये बस तीन इंगोट पड़े हुए हैं। इसलिए गाइस हमें तो कोई भी फार्म बनाना होगा तो भाई आयरन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी, तो इसलिए गाइस हमें आयरन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। यहाँ पे भाई मेरे पास देखो मैंने एक बकेट उठा लिया, क्योंकि भाई वाटर बकेट की भी ज़रूरत होती है ना भाई फार्म में, तो इसलिए। एंड भाई यहाँ पे भाई मेरे पास फालतू सामान तो बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है, मैं उसको पहले अंदर कर देता हूँ। भाई जाने से पहले ना भाई थोड़ा बहुत एंचाइनमेंट कर लेते हैं ना गाइस। तो चलो भाई घर के अंदर लैपिस लेक्लूसी पड़ा है, वो लेके फटाफट से चलते हैं अपने भाई एंचाइनमेंट रूम में, ठीक है। देखो ये वाले चेस्ट में पड़ा हुआ है, हाँ यहाँ पे पड़ा हुआ है भाई लैपिस, तो इसको लेते हैं एंड फटाफट से भाग के चलते हैं गाइस हम लोग अपने भाई एंचाइनमेंट रूम में। एक ये भी ये वाला पिकैक्स भी लेके चलते हैं, क्या पता भाई कुछ ना कुछ अच्छा एंचाइनमेंट मिल जाए दो पिकैक्स में, एक में फॉर्चून थ्री एक में सिल्क टच मिल जाएगा ना भाई, तो बहुत मस्त हो गया है। ठीक है अभी फटाफट से चलते हैं भाई भाग के यहाँ पे। भाई मेरा गेम इतना ज़्यादा लैग हो रहा है ना भाई ये वाले स्टैचू की वजह से, एंड भाई विलेजर्स भी बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, ठीक है। तो भाई हम लोग को कुछ भी करना होगा भाई, इनका ट्रेड थोड़ा कम करना पड़ेगा गाइस, क्योंकि भाई अपने इनका ट्रेड ना भाई इतना हाई है ना भाई कि मैं बता भी ना पाऊंगा। एंड भाई इधर से ना भाई मैं बीस विलेजर तो नहीं ले ले जा पाऊंगा, बस दो को लेके जाएंगे एंड भाई उनको ब्रीडिंग करके भाई बीस विलेजर्स के अंदर कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो चलो भाई अभी फटाफट से मैं आ चुका हूँ यहाँ पे अपने ऊपर भाई एन्चेंटमेंट रूम के अंदर। एंड भाई देखते हैं स्वॉर्ड के अंदर क्या मिलने वाला है, कितना क्या एन्चेंटमेंट मिला भाई। Sharpness two knock back two भाई, शार्पनेस थ्री नॉक बैक टू कुछ मिला है ना भाई। ओके भाई मेरा एक्सपी देखो इतना ज़्यादा जल्दी कम हो चुका है मैं थोड़ा बहुत एक्सपी बढ़ा के आ, आता हूँ। तो ओके गाइस जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मैं अपनी एक्सपी बढ़ा के आ चुका हूँ भाई, तीस ही बढ़ाया है क्योंकि देखो भाई मुझे बस एक पिकैक्स में इंचेंटमेंट कर लूंगा, बाद में भाई हम लोग कर लेंगे भाई पूरे पूरे अपने मतलब टूल्स के अंदर मेरे आर्मर के अंदर बाद में कर लूंगा मैं इंचेंटमेंट, अभी नहीं, ठीक है। यहाँ पे भाई कुछ क्या मिला है मेरे इसमें, मैं देखा ही नहीं यार, चलो कोई ना भाई। आई थिंक सो अनब्रेकिंग मिला है ना गाइस इसमें, हाँ अनब्रेकिंग मिला है, चलो कोई दिक्कत की बात नहीं। अभी फटाफट से चलते हैं हम लोग नीचे की साइड एंड भाई सोना पड़ेगा भाई, रात भी होने वाली है अभी। और देखो भाई यहाँ से ना भाई हमें कुछ डेढ़ सौ ब्लॉक दूर भाई अपना मतलब पूरा पूरा फार्म बनाना पड़ेगा। मतलब अपना Iron Fram बनाना पड़ेगा। और गाइस मैं आप लोगों को दिखाऊँगा गाइस अपने फार्म में मैं क्या क्या चेंजेस करे, ठीक है। तो अभी चलो फटाफट से चलता हूँ, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ किधर मैं अपना फार्म बनाने जाने वाला हूँ। उससे पहले भाई हम लोग चलते हैं अपने भाई कुछ बेड बनाने के लिए। भाई मेरे पास बेड बिल्कुल नहीं है, देखो भाई मेरा बेड भी नहीं है, तो भाई मुझे एक बेड बनाना पड़ेगा। नहीं नहीं मेरे पास इन्वेंट्री में पड़ा है ना भाई। अब यार ये लैपिस लेग्लूसी को फर्स्ट इन्वेंट्री में हम लोग इसके अंदर लगा देते हैं एंड चलते हैं सोने को गाइस। भाई यहाँ पे रात हुई कि नहीं की गाइस, भाई मेरे से जलने वाले आ गए, इस मुंह उठा के आ जाते हैं ये लोग भाई। अबे कैसे मार रहा है यार तू, फर्स्ट ऑफ ऑल सोते हैं चलो भाई। अबे यार अबे भी फिर पीछे से, पीछे से क्यों आ रहा है यार, सामने से आना, सामने से। हाँ भाई ये लोग ना भाई रात होती कि नहीं है गाइस, ये लोग, ये लोग पहले आ जाते हैं भाई, शाम के टाइम में ही घुस पड़ते हैं, ठीक है। तो कोई दिक्कत बात नहीं। अभी चलो भाई फटाफट से चलते हैं फार्म की साइड। हम लोग जिधर फार्म बनाने हैं भाई मैं उधर आपको लेके चलता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे चलो भाई अभी फटाफट से हम लोग भाग के चलते हैं भाई, कुछ ज़्यादा दूर नहीं है गाइस। ये जो एक्सपी फार्म है ना भाई इसके कुछ थोड़ी पीछे ही है गाइस, बस अपना वो वाला फार्म। अभी ये जो है ना भाई जंगल ट्री अपना, तो वहाँ पे आप लोग को चेस्ट दिख रहा ही होगा, तो वहाँ पे ही है गाइस अपना फार्म पूरा पूरा हम लोग वहाँ पे ही बनाने वाला है अपना फार्म, ठीक है। तो चलो भाई अभी फटाफट से यहाँ पे हम लोग भाई ये रहा भाई चेस्ट, देखो इसके अंदर मैंने पूरा पूरा सामान यहाँ पे कलेक्ट कर लिया है। एंड भाई हम लोग को अभी आयरन की कमी तो नहीं होनी चाहिए वाले फार्म से। भाई ये वाला फार्म तो बहुत एफिशिएंट है, मैंने बहुत ज़्यादा वीडियोस में भी देखा है ऑलरेडी। मैं खुद एक मेरे सीरीज में बनाया था, पर वो वाला मतलब वीडियो डिलीट हो गया, कैसे डिलीट हुआ मेरे को कोई आइडिया नहीं है, ठीक है। तो भाई अभी ये वाले ना भाई, अगर वो वाला सीरीज मेरे कोई भी यूट्यूबर मतलब मेरे चैनल में जो भी सब्सक्राइबर है वो देखा होगा तो उनको पता ही होगा भाई वो ये वाला फार्म कितना एफिशिएंटली वर्क करेगा, ठीक है भाई, बहुत एफिशिएंटली वर्क करेगा भाई। यहाँ पे देखो हम लोग को वूल भी, मेरे पास वूल भी है भाई, बहुत ज़्यादा बेड्स बनाने पड़ेंगे, बीस, बीस के करीब कुछ बेड्स बनाने पड़ेंगे ऐसा हमें यहाँ पे, ठीक है। कोई दिक्कत की बात नहीं। चलो भाई अभी फटाफट से मैं यहाँ पे अपने लिए वुड बना लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि भाई थोड़े बहुत प्लैंक्स चाहिए। और भाई यहाँ पे थोड़े बहुत टॉर्चेस बना लेता हूँ गाइस, क्योंकि भाई हम लोग टॉर्चेस लगाना पड़ेगा गाइस नीचे। एंड यहाँ पे मैं बना लेता हूँ थोड़े बहुत बेड्स, ताकि एक पांच बेड बना लूँगा गाइस, क्योंकि देखो अभी मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ एक चीज़, पाँच या दस बेड बना लिया है गाइस मैंने यहाँ पे, ठीक है। और गाइस मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, रुको गाइस, आप लोग भी ऐसा करो गाइस, ये वाला फॉर्म बनाना ईजी होगा। बीच में ना गाइस ये वाला फॉर्म बनाते वक्त ना भाई अगर आप लोग लीव्स से बनाना स्टार्ट कर देंगे तो भाई बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। ये वाला भाई ऐसा बना के देखो भाई, दिक्कत कुछ भी नहीं होगी, गड़बड़ भी कुछ भी नहीं होगी, क्योंकि हम लोग को देखो नीचे आएगा ऐसे ही बेड लगाना होगा, पाँच पाँच बेड। तो फटाफट से एक और बीच में एक ब्लॉक छोड़ के यहाँ पे भी बेड लगाना शुरू कर देता हूँ, पांच बेड कुछ ऐसे लगा देते हैं।
ठीक है? यहाँ पे मेरे पास तीन और बेड पड़े हुए हैं तो फटाफट से ये भी लगा देते हैं गाइस। नीचे आके हम लोग को कुल मिला के बीस बेड लगाने पड़ेंगे पर गाइस मैं मैं लगा रहा हूँ यहाँ पे पाँच बेड, क्योंकि देखो भाई हम लोग को अंदाज़ा हो जाएगा हो जाएगा कि किधर हम लोग को बॉर्डर बनाना है अपने फार्म का, ठीक है? आप लोग भी ऐसे ट्राई करो गाइस, बहुत ईजी मेथड है ये वाला, ठीक है? ये पूरा भाई मिडिल एरिया होने वाला है जिधर विलेजर्स रहेंगे गाइस, ओके? यहाँ पे भाई पाँच चार बेड, मैं पाँच बेड बनाया, पूरा दस बेड बनाया था ना भाई। भाई यहाँ पे चार ही है गाइस, चलो कोई दिक्कत की बात नहीं, एक और बेड बना लेते हैं ना भाई। चलो यहाँ पे मैंने एक और बेड बना लिया है। अभी ये वाला बेड को यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ। अभी हो गए ये पाँच बेड। अभी देखो ऐसे हम लोग को यहाँ से ले लेना है लीव्स। आप कोई भी लीव्स यूज़ करते हो, मैं तो चली ब्लॉसम के यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि थोड़े बहुत अच्छे दिखते हैं ऐसे वाले। तो ये एक ब्लॉक छोड़ के ना गाइस हमें यहाँ पे देखो ये वाला एक ब्लॉक छोड़ के हम लोग को यहाँ से भाई पूरा का पूरा मतलब फिल करना है, मतलब राउंड करना है गाइस। एक ब्लॉक एक ब्लॉक छोड़ के पूरा पूरा स्क्वायर टाइप में एक एरिया बना लेना है। मैं आप लोगों को बना के सीधा आप लोगों से मिलता हूँ गाइस।
One hour later.
तो क्या है, जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो गाइस अपना पूरा का पूरा मतलब ये वाला स्क्वायर शेप बन के यहाँ पे रेडी हो चुका है। अभी आप लोग को ये वाले बेड्स जो बीच में आप लोग लगाए ना गाइस, इसको तोड़ लेना है, इस पूरे पूरे बेड्स को मतलब यहाँ से हटा लेना है, क्योंकि देखो गाइस अभी हम लोग को यहाँ पे जाना है पूरे पूरे तीन ब्लॉक नीचे। तो अभी फटाफट मैंने यहाँ पे पूरे पूरे बेड्स को यहाँ पे कलेक्ट कर लिया है। एक काम करते हैं भाई, अभी फटाफट से अपना शवर भाई जो जो सामान चाहिए भाई नीचे आके काम आने वाला है तो वो वाले पूरे भाई मैं अभी ले लेने वाला हूँ। लावा बकेट अभी काम नहीं आने वाला है वैसे वाला अभी अंदर लगा देता हूँ। अभी मैं फ्लेचिंग टेबल ले लेता हूँ बीस फ्लेचिंग टेबल को चाहिए एंड थोड़े बहुत बिल्डिंग ब्लॉक ले लेता हूँ और एक हॉपर हॉपर बाद में लेना है गाइस, वो भी भाई कलेक्टिंग सिस्टम के लिए काम आएगा ना भाई हॉपर बस। तो अभी हम लोग को फटाफट से यहाँ में ना गाइस तीन ब्लॉक नीचे आना है एंड ये पूरा पूरा मतलब जो भी बीच में का एरिया है ना गाइस तीन तीन ब्लॉक का, तो पूरा का पूरा हमें ना मतलब पूरा पूरा क्लियर कर देना है। तो फटाफट से मैं आप लोगों को क्लियर क्लियर करके मिलता हूँ।
Meanwhile.
तो ओके गाइस, जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो भाई पूरा पूरा मैंने यहाँ पे तीन ब्लॉक तक डिग कर लिया है। तो अभी हम लोग को करना है क्या गाइस, रुको फर्स्ट ऑफ ऑल ये फिल कर देता हूँ। अभी हम लोग को क्या करना है बोले तो गाइस ये वाला भाई एक एक ब्लॉक छोड़ के ना भाई बीच में जितना भी है हम लोग को छह ब्लॉक डीपर जाना है। तो फटाफट से मैं वो पूरा का पूरा कर लेता हूँ। मतलब ये देखो भाई ऐसा स्क्वायर टाइप में भाई बीच में एक और स्क्वायर बनाना है हम लोग को, मतलब एक एक ब्लॉक छोड़ के भाई एक प्लेटफॉर्म टाइप बना लेना है ताकि उसके अंदर एक गड्ढा टाइप बना लेना है, ताकि उसके अंदर गाइस अपने मतलब
A few moments later.
तो क्या है जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो गाइस हम लोग छह ब्लॉक डीप के अंदर तो डिग कर लिया है। तो गाइस अभी हम लोग देखो गाइस यहाँ पे मतलब आप लोग किसी भी साइड कर सकते हैं ऐसा।
तो हम लोग को यहाँ पे दो दो ब्लॉक करके कुछ ऐसे कुछ भी टेम्पररी ब्लॉक प्लेस करना होगा। तो फटाफट से यहाँ पे भाई दो दो करके भाई दोनों साइड प्लेस करना होगा। यहाँ पे दो हो गए। अभी देखो यहाँ पे भी कुछ ऐसे ही प्लेस करना होगा। क्योंकि देखो वैसे हम लोग को इसके ऊपर आने वाले हैं बेड, ताकि भाई विलेजर्स भाई यहाँ पे हम लोग दो ही लेके आने वाले हैं ना भाई तो उनको बच्चे पैदा करने में भाई आसानी हो जाए। और गाइस मैं उनके वो विलेजर है ना भाई वहाँ पे तो उनके बेड्स भी तोड़ देने वाला हूँ उधर के, ताकि भाई वो लोग इधर ही आए, इधर का ही बेड्स को मतलब मतलब क्या बोलते हैं भाई, अटैच हो जाए एंड भाई जॉब को पकड़ सके। तो चलो गाइस अभी फटाफट से हम लोग यहाँ पे भाई पूरे पूरे बेड को लगा लेते हैं। अभी हम लोग ना भाई यहाँ पे देखो, ये अभी हम लोग एक ब्लॉक नीचे आना ही होगा, क्योंकि देखो इस फटाफट से मैं एक ब्लॉक नीचे कर देता हूँ, ताकि देखो यहाँ पे हम लोग जो भी डेड ब्लॉक लगाया है भाई टेम्पररी ब्लॉक, हम लोग को उसके तोड़ के उसके नीचे भी भाई बेड लगाना होगा। तो फटाफट से भाई ये वाले टेम्पररी ब्लॉक को हटाएंगे, मैं पूरे पूरे बेड लगा के आप लोगों से मिलता हूँ गाइस। तो क्या है, जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो भाई पूरे पूरे बेड लगा के मैंने यहाँ पे रेडी कर लिया है। तो अभी हम लोग को यहाँ पे कुछ तीन चार ब्लॉक ऊपर आ जाना है एंड यहाँ पे जो कॉर्नर है ना गाइस, कॉर्नर साइड पे हम लोग को ब्लॉक लगा देना है। भाई मैं गलती आ चुका हूँ भाई, यहाँ पे ना हम लोग को नहीं आना है गाइस, हम लोग को आना है भाई ये बीच सेंटर में। देखो अभी यहाँ पे दो, यहाँ पे दो, मतलब ये वाला सेंटर ब्लॉक है, तो हम लोग को सेंटर ब्लॉक में भाई बीच वाला में चढ़ना होगा। तो अभी फटाफट से भाई बीच वाला अभी ब्लॉक हम लोग तीन तक उठा लेते हैं, तीन हाइट तक। तो यहाँ पे कॉर्नर्स में ना भाई हम लोग को ब्लॉक्स कुछ ऐसे करके प्लेस करने हैं। एंड भाई अभी हम लोग को भाई ये वाले ब्लॉक्स पे टॉर्चेस प्लेस कर लो, आप चाहिए तो प्लेस कर सकते हो, नहीं बोलो तो कुछ भी नहीं ऐसे कुछ भी नहीं है भाई। मैं इसलिए मतलब प्लेस कर रहा हूँ भाई, ज़ॉम्बीज स्पॉन होके ना भाई अपने पूरे पूरे विलेजर्स को मार देंगे, तो इसलिए गाइस मैं प्लेस कर रहा हूँ। तो अभी यहाँ पे भाई ये वाला फ्लोर में ना गाइस हम लोग लगाने वाले हैं फ्लेचिंग टेबल। अगर आप लोग चाहते हो तो यहाँ पे जो वॉल है ना भाई उस पर होल करके भी आप लोग फ्लेचिंग टेबल लगा सकते हो। मैं भाई मतलब सिर्फ और सिर्फ आपको जिधर फ्लेचिंग टेबल मैं लगा रहा हूँ ना भाई उधर नॉर्मल ब्लॉक लगाना होगा, बस उतना ही है फ़र्क भाई। मैं इसलिए लगा रहा हूँ कि भाई मुझे फा, मतलब फालतू ब्लॉक मतलब नहीं लगाना है। क्या मतलब कि भाई मैं कंजूस हूँ? नहीं नहीं भाई मैं कंजूस नहीं हूँ, प्लेस को सेव कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलो भाई अभी फटाफट से मैंने यहाँ पे भाई पूरे पूरे में फ्लेचिंग टेबल को मतलब लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब आने वाला है गाइस बस एक सिरदर्द का काम, जो कि है गाइस अपने विलेजर्स को लेके आना। तो चलो गाइस अभी फटाफट से भाई विलेजर्स को यहाँ पे लेके आते हैं एंड देखते हैं गाइस भाई उनको ब्रीडिंग करवाना भी पड़ेगा, बहुत ज़्यादा टाइम जाने वाला है इसमें तो, ठीक है। तो भाई अभी के लिए मैं इधर एक भाई सीढ़ी टाइप बना लेते हैं ना गाइस, भाई बाद में मैं इनको भाई नॉर्मल कर दूंगा। चलो भाई अभी फटाफट से भाई वो विलेजर्स को लेके आते हैं गाइस हम लोग। तो क्या जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो भाई मैं पूरे पूरे विलेजर्स को यहाँ पे लेके आ चुका हूँ भाई, दो विलेजर्स को लेके आया हूँ भाई। अभी इनको खाना डालते हैं, बच्चे पैदा करने देते हैं एंड भाई हम लोग भाई उन लोग बड़े होने के बाद मैं आप लोगों से मिलता हूँ गाइस, वरना वो भी दिखाऊंगा ना भाई, भाई बहुत ज़्यादा मतलब सिंपल ही थिंग है गाइस वो वाली पूरी की पूरी। तो भाई पहले तो सो के उठते हैं, सुबह उठते हैं एंड भाई यहाँ पे जो मतलब ये अभी फटाफट से गाइस मैं पीसफुल में लगाया था ताकि विलेजर्स को लेके आने में दिक्कत ना हो, इसलिए गाइस कोई दिक्कत की बात नहीं गाइस। अभी फटाफट से हम लोग यहाँ पे भाई इनको खाना खिलाते, बच्चे पैदा करने देते और मैं मिलता हूँ सीधा वो बच्चे बड़े होने के बाद।
2,000 years later.
तो क्या जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो भाई इन लोग को बड़े होने में कुछ ज़्यादा ही टाइम लग गया भाई। वो वाला बंदा भाई अभी तक बड़ा ही नहीं हो रहा भाई। चलो खैर छोड़ देते हैं गाइस उसको अभी ऐसे ही। तो अभी हम लोग फटाफट से भाई जो जो हम लोग अभी हम लोग को क्या करना है बोले तो अभी कोई भी भाई ब्लॉक ले सकते हैं आप लोग, जैसे कि भाई कॉर्बल स्टोन ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं गाइस। तो वो वाला लेके ना भाई इनके ऊपर जो भी है भाई, मतलब ये जो होल बनाया ना गाइस, हम लोग को इसको ढक देना है। एंड यहाँ पे अपना कलेक्टिंग सिस्टम बनेगा गाइस। पर मैं अपना भाई जो भी स्टोन वोन सभी था भाई मैं एक चेस्ट में स्टोर करा हूँ शायद, एक बार देखते हैं गाइस। देखो यहाँ पे बाहर गोलम स्पोन होना भी स्टार्ट हो चुके हैं गाइस। भाई फार्म के अंदर स्पोन हो भाई, क्यों इतनी जल्दी है भाई तुम्हारा, मतलब तुम लोगों को यहाँ पे स्पोन होने की। हाँ चलो कोई दिक्कत की बात नहीं, अभी स्पोन होने देते हैं उन लोगों को। अभी यहाँ पे हम लोग भाई, हाँ वो वाला बंदा भी भाई, वो वाला छोटा सा बच्चा था ना भाई, वो भी बड़ा हो चुका है भाई। अभी हम लोग को ये वाला जो ब्लॉक है ना भाई, इसको हटा देना पड़ता है भाई। अभी यहाँ पे भाई फालतू का मतलब ब्लॉक्स यहाँ पे टूट चुके हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। यहाँ पे हम लोग फिर से फिर से लगा देंगे। अभी यार ये क्या भाई ग्लिचेस तो मेरे माइनक्राफ्ट में होने थे क्या भाई पूरे पूरे। चलो कोई दिक्कत बात नहीं। देखो यहाँ पे भी गोलम स्पोन हुआ है भाई, गोलम्स तो अभी स्पोन होने स्टार्ट हो चुके हैं भाई। आप लोग इसे अंदाज़ा डाल सकते हो कि भाई कितना ज़बरदस्त काम करने वाला है ऐसे वाला, मतलब पूरा पूरा फार्म। तो चलो अभी फटाफट से पूरे के पूरे को फिल करना स्टार्ट कर देते हैं। एंड गाइस मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ गाइस, क्योंकि देखो भाई बहुत सारे लोग भाई मेरे वीडियो देख रहे हैं और एंजॉय भी कर रहे हैं गाइस, पर वीडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे गाइस। क्या कर रहे हो भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई, हम हंड्रेड सब्सक्राइब के बहुत करीब है गाइस। तो फटाफट से हंड्रेड सब्सक्राइबर्स करा दो भाई अपने भाई के। तो कैसे अभी यहाँ पे देखो हम लोग को कुछ ऐसे बनाना है। देखो यहाँ पे कुछ ऐसे बनाने के बाद भाई हम लोग को लगा डाल देना है इसके ऊपर वाटर, ताकि भाई ये वाला वाटर जाके वहाँ पे सामने की साइड रुक सके, जहाँ पे अपना कलेक्टिंग सिस्टम बनने वाला है। ठीक है, तो चलो भाई अभी फटा भाई मैं वाटर ही नहीं लेके आया देखो भाई। तो चलो कोई दिक्कत की बात नहीं, जाके भाई लेके आ लेते हैं वाटर बकेट एक। ऐसे कुछ भी नहीं है गाइस भाई, फर्स्ट ऑफ ऑल तो सो के भी उठना पड़ेगा ऐसा हमें। ये रात के टाइम में काम भी नहीं कर सकते एंड ऊपर से बारिश एक और भाई एक और दिक्कत दे रही है ऐसा में। कोई दिक्कत की बात नहीं, अभी फटाफट से यहाँ पे थोड़ी देर सो के हम लोग सुबह उठ के ना भाई जाके यहाँ पे मतलब थोड़ा बहुत वाटर उठा के लेके आ लेते हैं। ओके यहाँ पे ही समुंदर है ना भाई। ओके यहाँ पे वाटर बकेट भी ले लिया है मैंने। चलो भाई फटाफट से चलते हैं यहाँ पे समुंदर के पास। भाई ये आयरन गोलम इधर इधर ही घूम रहे हैं भाई। आजा आजा इधर आजा इधर आजा इधर आजा फट।
हाँ गाइस अभी आयरन गोलम को मार देते हैं ना भाई हम लोग। चलो चलो भाई फटाफट से इसको, अबे यार ये तो अभी भी मार रहा है गाइस मेरे को। मारेगा तो मेरे को फिर से, मारेगा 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 मारेगा। आ, मर गया वैसे। चलो भाई बहुत ज़्यादा ही खुशी हो रही है वैसे अभी इसको मार के हमें। अभी इनका तो फार्म ही बनने वाला है और कितनी खुशी ही खुशी है मेरे को। ओके चलो कोई दिक्कत की बात नहीं। अभी फटाफट से मैं यहाँ पे ना भाई वाटर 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 कलेक्ट करने आया था गाइस, तो फटाफट से मैंने यहाँ पे वाटर कलेक्ट कर लिया भाई। अभी चलो भाई फटाफट से चलते हैं हम लोग अपने फार्म की यहाँ पे, जहाँ भाई होने हो जाए ऑलमोस्ट हो चुका है गाइस फार्म बनाना तो, ठीक है कंप्लीट तो हो चुका है ऑलमोस्ट। तो अभी फटाफट से भाई हम लोग को चलते हैं नीचे। तो ये भाई ये जो फालतू ब्लॉक्स मैंने यहाँ पे लगाए थे तो मैं इनको हटा देता हूँ। भाई देखो यहाँ पे आयरन गोलम स्पोन होना भी चालू हो चुके हैं। तो चलो गाइस अभी फटाफट से भाई कलेक्टिंग सिस्टम भी आप लोग मतलब बना लेते हैं हम लोग। तो क्या है अभी कलेक्टिंग सिस्टम के लिए देखो हम लोग को यहाँ पे देखो जिधर पानी आके रुका था उधर हम लोग को देखो कुछ ऐसे कर लेना है। यहाँ पे एक और ब्लॉक तोड़ देता हूँ मैं। चलो भाई अभी हम लोग को भाई थोड़ा मतलब एक स्टेयर टाइप बना लूँगा ताकि आने जाने के लिए दिक्कत ना होना भाई मेरे को। ओके तो अभी फटाफट से यहाँ पे हम लोग एक स्टेयर टाइप बना लेता हूँ मैं, ताकि हम मुझे आने जाने के लिए भाई दिक्कत नहीं होनी चाहिए गाइस। ठीक है यहाँ पे मैंने एक ब्लॉक लगा दिया है। चलो अभी यहाँ पे भाई आ, चलो भाई ये हो गया अपना कलेक्टिंग सिस्टम पूरा पूरा रेडी। तो भाई अभी पूरा रेडी नहीं हुआ है। अबे यार ये गलत तोड़ दिया है मैंने ब्लॉक। भाई अभी के लिए तो नॉर्मली कैसे बोले तो वैसे बना दे रहा हूँ ऐसे वाला कलेक्टिंग सिस्टम में। भाई आप लोग भाई कुछ डेडिकेटेड बनाओ, क्योंकि भाई मुझे उतना ज़्यादा डेडिकेटेड बनाने का मतलब वो क्या बोलते हैं गाइस, उतना ज़्यादा मुझे एक्सपीरियंस नहीं है। ठीक है तो भाई मैं हॉपर और लावा लेके आना ही भूल गया गाइस भाई ऊपर से, तो ये ले लिया भाई हॉपर, यहाँ से हॉपर ले लेता हूँ। भाई ये जो फालतू मेरे पास दो तीन बेड पड़े हुए हैं, तो भाई जितना फालतू सामान है मैं पहले अंदर कर देता हूँ। एंड भाई अपने पास लावा एंड एक हॉपर एंड भाई चेस्ट भी बनाना है भाई, चेस्ट भी नहीं बनाया है मैंने, तो फटाफट से चेस्ट भी बना लेते हैं एंड uh, सीधा भाई कलेक्टिंग सिस्टम बनाते हैं। ठीक है तो ओके गाइस यहाँ पे मैं एक मतलब चेस्ट भी बना के आ चुका हूँ। तो अभी देखो गाइस हम लोग को कुछ ऐसे करना है कि देखो भाई अभी यहाँ पे हम लोग को वाटर डाल दे डाल देंगे। एंड गाइस अभी देखो हम लोग को साइन बोर्ड जो हम लोग तीन बनाए हुए हैं साइन बोर्ड, तो अभी हम लोग को उसको ना भाई कुछ यहाँ पे कुछ इस तरीके से प्लेस करना पड़ेगा। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये ले लिया गाइस हम लोग ने साइन बोर्ड। अभी यहाँ पे कुछ ऐसे साइन बोर्ड प्लेस करना होगा। एंड एक और साइन बोर्ड, अबे यार गोलम हट जा यार इधर से, अबे यार हट, अबे भाई इसको ख़त्म करना ही पड़ेगा क्या भाई? हाँ यहाँ पे एक और साइन बोर्ड लगा देंगे। ठीक है और एक साइन बोर्ड लगने वाला है देखो यहाँ पे नीचे की साइड, ताकि देखो इस इसके ऊपर हम लोग लावा डालेंगे तो भाई वो नीचे ना गिरे, तो इसलिए गाइस हम लोग यहाँ पे कुछ ऐसे कर देते हैं, मतलब कलेक्टिंग सिस्टम कुछ ऐसे बनाना पड़ेगा। ठीक है तो भाई लावा मेरे ऊपर ना आके गिर जाएगा इस। तो यहाँ पे हम लोग को कुछ चेस्ट ऐसे बनाना होगा। देखो कुछ ऐसे हम लोग को चेस्ट लगाना होगा भाई। अब यार एक और लग जाए यार इधर। हाँ इधर एक और लग जा। ठीक है, मैंने यहाँ पे डबल चेस्ट लगाया है। और गाइस हम लोग को इसको कनेक्ट करते हुए हॉपर लगाना है ताकि भाई जितना भी आयरन हो भाई अपने चेस्ट के अंदर आके मतलब कलेक्ट हो जाए। तो यहाँ पे कुछ ऐसे करके भाई हम लोग को यहाँ पे हॉपर लगाना है। एंड भाई यहाँ पे हम लोग को डाल देना है गाइस लावा। अबे यार मैं कुछ गलत कर रहा हूँ क्या भाई? मुझे ऐसे लग रहा है गाइस मैं कुछ ना कुछ गलत ही कर रहा हूँ भाई। हाँ गाइस ये वाला खुला रख दिया है मैंने। अगर अगर से गलती से भी भाई मेरा पूरा, मगर मेरा पैर फिसल भी जाता है उधर तो भाई पूरा पूरा लावा आगे मेरे पे ही गिरने वाला है था गाइस। कोई दिक्कत की बात नहीं, मैं अभी साइन बोर्ड इधर एक लगा देता हूँ। एंड अबे यार कुछ ना कुछ गड़बड़ है गाइस। एक बार लावा डाल के देखते हैं, अगर लावा डल जाएगा तो सही है, नहीं ये बोले तो गड़बड़ है। हाँ भाई लावा नहीं डल रहा है गाइस, देखो आप लोग भी यहाँ पर लावा नहीं डल रहा है। तो मैं फटाफट से इसको भाई कलेक्ट कर लेता हूँ। नॉर्मल पहले किधर लगाया था भाई उधर ही लगाना पड़ेगा हमें। तो क्या गाइस मैं उसको उधर से हटा के भाई इधर फिर से लगा दिया है। तो भाई अभी हम लोग को ना भाई इधर इधर जो प्लेस है भाई हम लोग को यहाँ पे लावा डाल देना है। देखो कुछ यहाँ पे ऐसा कुछ लावा डाल देने के बाद ना भाई हम लोग को यहाँ पे वाटर बकेट डाल देना है। बस उतना ही है, उतना ही है गाइस। अभी फार्म अपना बन के रेडी हो चुका है, बस पानी वाटर बकेट एक ही डालना बाकी है। तो चलो गाइस अभी फटाफट से मैं ऊपर चलता हूँ, वरना मैं लावा में जल के मर जाऊंगा भाई। ठीक है, अबे यार चल ना चल, अबे यार लगना भाई। अबे यार क्या हुआ? हाँ लग चुका है, चलो अभी हम लोग ऊपर की साइड चलते हैं फटाफट से। अबे यार लग जा, हाँ चलो अभी इसको भाई ये वाले जो मतलब ये जो ब्लॉक्स है भाई फालतू के, तो मैं इनको भाई तोड़ देता हूँ। एंड चलो भाई अभी गोलम चाचू अभी तुम्हारा मरने का टाइम आ चुका है, जाओ जाओ जाओ, मरेगा भाई ये। हाँ गाइस ये यहाँ पे मरना स्टार्ट हो चुका है। मैं थोड़ी देर एफ के कर लेता हूँ एंड मैं आप लोगों को दिखाता हूँ गाइस कितना आयरन यहाँ पे कलेक्ट हो रहा है। तो क्या है मुझे यहाँ पे एफ के करते हुए दो से तीन मिनट हो चुका है। अभी देखते हैं गाइस कितना आयरन कलेक्ट हो चुका है दो से तीन मिनट के अंदर ही। तो भाई ये वाला चेस्ट ओपन करता हूँ, ये देखो ट्वेंटी आयरन यहाँ पे ऑलरेडी अपने पास कलेक्ट हो चुका है। देखा है कितना आसान, मतलब कितना मस्त से भाई यहाँ पे अपना भाई पूरा पूरा। तो क्या चलो गाइस आज इस वाले में बस इतना ही करते हैं। मैं आप लोगों से मिलता हूँ अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys and stay tuned. भाई भाई बहुत सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे गाइस, जाके सब्सक्राइब करो गाइस। एंड वीडियो पसंद आ रही होगी तो भाई वीडियो को लाइक करो गाइस। एंड गाइस मुझे नेक्स्ट वाले वीडियो में और क्या क्या चीज़ें बनाने चाहिए आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताना। एंड भाई बहुत ज़्यादा लोग भाई सब्सक्राइब नहीं करेगा, क्यों ऐसे कर रहे हो भाई? प्लीज़ आपके भाई को सपोर्ट करो भाई, प्लीज़ सब्सक्राइब करो। तो चलो मैं आप लोगों से मिलता हूँ अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and stay tuned guys.